pregnancy में नाभि में बहुत सारे जो बदलाव हैं वो दिखने लगते हैं। गाइस, जो सबसे बड़ा चेंजेस एक महिला एक्सपीरियंस करती है वो है कि कालेपन को लेकर। वैसे तो शरीर के बहुत सारे अंग काले पड़ते हैं, जैसे कि अगर बात किया जाए तीन बॉडी पार्ट को मैं वीडियो के अंदर कंसीडर करूंगी। पहला होने वाला है नाभि में कालेपन, दूसरा होने वाला है गर्दन का हिस्सा काला होना pregnancy में, और थर्ड होने वाला है जिन अंगों से आप बच्चे को दूध पिलाओगे डिलीवरी के बाद उनमें भी डार्कनेस होना। और ये कब से होती है, कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। जो ओल्ड वाइफ्स ने बातें बताई है वो डेफिनेटली सच भी होती है। मुझ में भी ये दो अंग काले पड़े थे, अब कौन से ये डिटेल जानने के लिए लास्ट तक देखिए, जिससे आपका अपने लिए जो अनुभव आप करेंगे कि आप में कौन-कौन से पॉइंट सच होते हैं, जिससे आपका अंदाज़ा आज के आज सही भी लगेगा और कह सकते हैं ये चीज़ कुछ सीक्रेट भी रिवील होने वाला है। हे गाइस, मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। यहाँ बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट के ऊपर, नाभि में चेंजेस को लेकर। देखिए, नाभि में चेंजेस जैसे कैसी कैसी आती है बात करते हैं। एक nabhi line होती है वो बिल्कुल काली पड़ जाती है, नाभि का बटन होता है वो बटन थोड़ा सा बाहर आ जाता है और उसके चारों तरफ इचिंग या खुजली की समस्या होने लगती है। तो यही मेन चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि काला क्यों होता है nabhi line, या शरीर के और भी जो अंग है वो काले क्यों होते हैं। वो जस्ट मेलानिन की वजह से इनमें कालेपन होती है। ये कह सकते हैं कि आ, सभी महिलाओं के साथ ओवरऑल 80% मैंने महिलाओं को देखा कि nabhi line ज़रूर काली होती है। तो ये घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए डॉक्टर के पास भी नहीं जाना है। ये जस्ट एक संकेत होता है जिसे ओल्ड वाइफ्स बताया करती हैं। सेकंड बात करते हैं गर्दन का हिस्सा काला होना। गर्दन का हिस्सा क्यों काला होता है? आखिर अगर एक बात करेंगे फैक्ट की तो ये है कि पहली चीज़ तो मेलानिन के कारण होती है इन हिस्सों में कालेपन। एंड सेकेंड ये चीज़ें होती है कि कई बार हम ऑलरेडी कह सकते हैं कि pregnancy के अंदर परेशान होते हैं, बहुत सारा चीज़ इधर की उधर ज़िंदगी में पता नहीं क्या-क्या चल रहा होता है इस दौरान। ओवरऑल देखा जाए तो हम उतना ध्यान नहीं दे पाते हैं अपने गर्दन के हिस्से को, इस वजह से भी कालापन, मेलानिन की वजह से भी कालापन, तब जाके ये डार्कनेस दिखती है। अब अगेन बात करते हैं थर्ड पॉइंट को लेकर। देखिए गाइज, आप इन अंगों में जो है बच्चे को दूध पिलाओगे तो इनमें एक प्रोसेस चलता है। प्रोसेस ये है मिल्क डक्ट बनने की एक खूबसूरत सी प्रक्रिया है जिसमें हमें कुछ नहीं करना होता, वो ऑटोमेटिक चीज़ें होती है। pregnancy के शुरुआती दिनों में इनमें एक डार्कनेस होने लगती है, ये जस्ट मेलानिन के कारण। फिर धीरे धीरे इनके साइज़ में आ, कह सकते हैं साइज़ बढ़ना और साथ में एक स्वेलिंग भी महसूस होना, दर्द होना या कुछ चिपचिपा पदार्थ निकलना, या कह सकते हैं कि ट्रांसपेरेंट पानी जैसा या फिर येलो येलो जैसा दिखना, निकलना, मैं दिखना बोल दी गलती से। और किसी किसी को थोड़े बहुत आधे चम्मच के अमाउंट में या दो चार बूंद के अमाउंट में दूध, मिल्क का भी आना डिलीवरी से पहले, ऐसा कुछ आपके साथ हो रहा है ये चीज़ें, तो घबराइए नहीं। ये बिल्कुल मिल्क डक्ट बनने की प्रक्रिया के अंदर ये एक प्रोसेस है। हालांकि मैंने इस वीडियो में बताया जिससे आपका डाउट भी क्लियर होगा और आप बेशक से आराम से भी रहेंगी। इन अंगों में भी कालेपन का कारण वही है, मेलेनिन। तो तीनों के तीनों अंगों के बारे में मैंने वीडियो के अंदर डिस्कस किया। साथ में ओल्ड वाइब्स की बातें बता दूं, मेरे अंदर ये दो पॉइंट जैसे कि नाभि का कालापन या गर्दन का हिस्से में भी थोड़ा सा कालापन ये दिखा था। आप में कौन कौन से पॉइंट सच हुए डेफिनेटली मुझे नीचे कमेंट कीजिए। मिलती हूँ आप सबसे मैं कल की नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.